तो आज की इस वीडियो में कुछ इस तरह से DP editing करने वाले हैं, जो कि देख सकते हो har ghar tiranga DP editing 2.0। तो दोस्तों इस तरह से हम बनाने वाले हैं। तो अगर आप भी इस डीपी को अपने लिए बनाना चाहते हो, अपना नाम लिखना चाहते हो, सोशल मीडिया का यूजर नेम, अपना फ़ोटो लगाना चाहते हो, तो सब कैसे एडिट कर सकते हो। और चाहो तो Plp file की मदद से पूरा फुल एडिट भी कर सकते हो। बट अगर कभी बैनर पोस्टर नहीं बनाए फिर भी अच्छा से दिखेगा, इजीली ही बना सकते हो। तो चलिए गाइस, टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। एंड वीडियो आपको स्किप वगैरह करके नहीं देखना, वरना हो सकता है आपसे समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको जिस एप्लीकेशन से बनाना है उसका नाम है पिक्सल लैब। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं पिक्सल लैब एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया हूँ। अगर डाउनलोड नहीं किए तो जाइए लिंक डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर लीजिए। मैं इसको ओपन करता हूँ एंड यहाँ से कैंसिल कर कर बिल्कुल न्यू इंटरफेस में ओपन कर लूँगा। अब गाइस यहाँ पे जो सबसे पहले न्यू टेक्स्ट है इसको सेलेक्ट करके डिलीट ऑप्शन से आपको ओके करके डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद सबसे पहले गाइस यहाँ पे हम Background PNG आपको दिए हैं उसको ले लेना है। तो गाइस सबसे पहले जानते हैं कि चलिए Background PNG वगैरह कैसे आप डाउनलोड कर सकते हो। वैसे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दिया हुआ हूँ, दे दिया हूँ, मतलब कि वहाँ से डायरेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप क्रोम ब्राउज़र पे आना है एंड आपको all P N G free dot com आपको सर्च कर लेना है, ठीक है। आप जैसे ही सर्च करते हो तो इस तरह से वेबसाइट आ जाएगी, इस पर क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे डाउनलोड करना बता देता हूँ कि बहुत सारे भाइयों से पीएनजी में डाउनलोड नहीं होता है। सो गाइस ये मेरा खुद का वेबसाइट है, तो यहाँ पे बहुत सारा मैं अपडेट करते रहता हूँ। देख सकते हो सब स्वतंत्रता दिवस का जो है Text PNG वगैरह जो भी रहता है यहाँ से आप ईजिली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, और अपना बैनर पोस्टर बना सकते हो। और जो भी यूट्यूबर भाई पीएनजी यूज करते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डालकर यूज कीजिए, नो प्रॉब्लम, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे आपको जो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी तो डायरेक्ट आप उस पीएनजी पे आ जाओगे। तो देख सकते हैं आपको यहाँ पे Frame PNG है, इसको डाउनलोड कर लेना है, Background को डाउनलोड करना है और यहाँ पे जो Text PNG इसको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं एक को डाउनलोड करके बता देता हूँ कि कैसे डाउनलोड करना है। जैसे कि मुझे हर घर तिरंगा ये वाला Text PNG download करना है तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन में क्लिक करोगे तो डायरेक्ट इस पेज पे आ जाओगे, ठीक है। Text PNG के नाम से हम दे देंगे। तो इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको नीचे आना है, डाउनलोड करने के लिए नीचे आना है और यहाँ पे देख सकते हैं आपको ग्रीन कलर में डाउनलोड फ्री पीएनजी का एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर देना है और कुछ देर यहाँ पे इस तरह से वेट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है प्लीज़ वेट, तो हम वेट कर लेते हैं। उससे पहले गाइज अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, न्यू दोस्त आए तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और वीडियो काफ़ी थोड़ा लंबा भी हो सकता है तो अच्छा से देखिए ताकि आपको समझ में आ जाए। अब यहाँ पे डाउनलोड पे आप जैसे क्लिक करते हो तो आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। देख सकते हो गया। तो इस तरह से आप डाउनलोड कर लीजिएगा ये तीनों फाइल, Background और यहाँ पे फ्रेम और यहाँ पे Text PNG, ठीक है।
आप चाहो तो Plp File Download करना चाहते हो तो technical P T S dot com website से डाउनलोड कर सकते हो, बट Plp File में पासवर्ड है, पासवर्ड आपको इस वीडियो में दो जगह कहीं भी देखने को मिलेगा, तो वीडियो को अच्छा से देखते रहिए ताकि आप बनाना भी सीख लो। अगर आप सिर्फ PNG Background use करना चाहते हो तो इस तरह से डाउनलोड करके पिक्सेलैब एप्लीकेशन ओपन करना है और यहाँ पे न्यू टेक्स्ट हम पहले ही डिलीट कर दिया। अब सिंपली से गाइस इसमें आपको क्या करना है, बैकग्राउंड को लेना है जो आप डाउनलोड किए हो। तो कैसे लेना ताकि साइज वगैरह एडजस्ट हो जाए, तो उसके लिए ऊपर यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे यूज इमेज फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट यहाँ से गैलरी में आ जाना है। गैलरी में आओगे तो गाइस यहाँ से आप क्या करना है, इस तरह से जो बैकग्राउंड आप डाउनलोड किए हो उसको लेना है एंड यहाँ से सही कर देना है। तो देख सकते हैं काफ़ी मस्त से एडजस्ट हो गई है। सो गाइस मैं यहाँ पे बता दूं कि जिप फाइल का पहला पासवर्ड स्क्रीन पे शो कर रहा होगा, देख सकते हो पासवर्ड। अब गाइस यहाँ पे आपको सिंपली सा Frame PNG लगा लेना है, ठीक है। तो Frame PNG लगाने के लिए आप क्या करना है, नीचे जो बीच में यहाँ पे राउंड जैसा ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। एंड गाइस यहाँ पे जो इंपोर्ट का ऑप्शन, इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके गैलरी में जाना है एंड इस तरह से जो Frame PNG Download करोगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, इसको लेना है एंड यहाँ से सही कर देना है। अब गाइस यहाँ पे आपको हाथ से कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसको स्लाइड कर आगे जाना है और यहाँ पे आपको एक रिलेटिव साइज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो, ठीक है। दोनों तरफ एरो है, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको पचहत्तर रहेगी तो इसको इस तरह से सौ कर देना है एंड यहाँ से आपको सही कर देना, तो कुछ इस तरह से एडजस्ट हो जाएगी। अब यहाँ पे फर्स्ट में सबसे पहले इस लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे जो ताला का आइकन इस पर क्लिक करके इसका लेयर लॉक कर देंगे ताकि लेयर इधर उधर नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी हम Text PNG Download किए हैं उसको लेंगे, डाउनलोड नहीं किए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको लेने के लिए ऊपर प्लस का जो आइकन है यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे एंड फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन इस पर क्लिक करके आपको गैलरी में चले जाना है एंड यहाँ से इस Text PNG को लेंगे और यहाँ से आपको कुछ भी क्रॉप वगैरह नहीं करना है, सिंपली सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे नीचे बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक रहना चाहिए एंड यहाँ पे जो रिलेटिव साइज का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके और इसको भी आपको पचहत्तर रहेगा तो इसको आपको इस तरह से हंड्रेड कर देना है। हंड्रेड करने के बाद यहाँ से सही कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा इधर उधर भी हो जाए तो देख सकते हो मेरा जो PNG है थोड़ा इधर आ रहा है, तो इसको हम हल्का सा इधर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टच नहीं होना चाहिए। और ये भी देख सकते हैं एडजस्ट हो गया है और हल्का सा हम ऊपर भी कर देते हैं, नीचे यहाँ पे टच ना होगा, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसका भी लेयर लॉक कर देना है। अब गाइस यहाँ पे अपना सुंदर सा फोटो लगा लेना है। फोटो लगाने के लिए गाइस फिर से आपको गैलरी में जाना है, ऊपर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी में चले जाना है। यहाँ से अपना फोटो गाइस PNG लीजिएगा, पहले से आप PNG बना करके रखिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं नहीं बताऊंगा। अगर PNG नहीं बनाने आता तो उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से इस तरह से PNG लेंगे एंड यहाँ से हम सही कर देंगे तो मेरा PNG photo कुछ इस तरह से आ जाएगी। अब गाइस यहाँ पे जो बिंदु है इसको पकड़ के इस तरह से छोटा करके आपको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे जितना बड़ा रखना चाहते हो रख सकते हो। अब गाइस यहाँ पे जो फालतू जगह है इसको हम क्रॉप करना भी जानेंगे, तो अच्छा से वीडियो को देखते रहिएगा। अब गाइस क्या करना है, इस फोटो को हमको लेयर बैक में भेज देना है, सबसे नीचे कर देना है ताकि बैक में चली जाएगी। लेयर बैक में भेजने के लिए गाइस ऊपर लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो डॉट डॉट बनी हुई है इस साइड में लेयर पे, इस पर थोड़ा देर क्लिक करके रखेंगे और नीचे इसको ले आकर छोड़ देंगे, ठीक है। तो देख सकते हो बैक में चली जाएगी। फिर से इस लेयर वाले ऑप्शन में अभी भी फोटो आपका एडजस्ट ना हो तो इसको एडजस्ट कर सकते हो, इस मोटा वाले बिंदु पे क्लिक करके छोटा बड़ा भी कर सकते हो, इस तरह से इतना एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए मैं हल्का सा छोटा ही कर लेता हूँ। यहाँ से इसी तरह से मैं एडजस्ट कर लिया हूँ। इतना करने के बाद गाइस फोटो क्रॉप करना हम लास्ट में जानेंगे, ठीक है। उससे पहले हम जान लेते हैं कि यहाँ पे टेक्स्ट कैसे लिख सकते हो, ठीक है। आपका नाम यहाँ पे यूज़र नेम लिख सकते हो। तो गाइज यहाँ पे मैं बता दूं कि Plp file में सब एक एक चीज़ चेंज कर सकते हो, पूरा फुल एडिटेबल मैं Plp file भी देता हूँ, तो इसको यूज करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है। और वीडियो लाइक नहीं की तो लाइक कीजिएगा, न्यू दोस्तों तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे आपको नाम लिखना है, तो नाम लिखने के लिए नीचे जो एक ऑप्शन देखने को मिला है ए वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे जो प्लस का आइकन है देख सकते हैं, प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जो भी न्यू टेक्स्ट है इसको पकड़ के आपको यहाँ पे लाना है। एंड जो एडिट करने का ऑप्शन, एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सबको डिलीट कर देना है। अब गाइस हिंदी में यहाँ पे गाइस आपका जो भी नाम रहेगा कुछ इस तरह से आपको नाम लिख लेना। मैं यहाँ पे कॉपी किया था, पेस्ट कर लिया हूँ। एंड गाइस मैं यहाँ से ओके कर दूंगा तो कुछ इस तरह से नाम आ जाएगी, जो कि अच्छा नहीं रहता है। तो इसको आपको कलर फॉन्ट चेंज कर लेना है। कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके व्हाइट नहीं रहेगा तो व्हाइट कलर या फिर येलो कलर आप रख सकते हो, मैं व्हाइट ही रखता हूँ। एंड गाइज इसको स्लाइड कर आगे जाएंगे और यहाँ पे जो फॉन्ट का ऑप्शन है, ए बी का ऑप्शन देख सकते हो, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे ऊपर माई फॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके PTS bold का आपको यहाँ पे 28 नंबर वाला, 23 नंबर वाला फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से ओके कर देना है। अगर गाइस इस तरह से फ़ॉन्ट आपको ऐड नहीं किए हैं तो जाइए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पिक्चर में फ़ॉन्ट ऐड कैसे करें उस वीडियो को देखकर PTS bold का यहाँ पे सभी फ़ॉन्ट ऐड कर सकते हो। सब फ़ॉन्ट प्रीमियम है, हम आपको उस वीडियो में फ्री में दिए हैं। देख सकते हैं सबका यूनिकोड नहीं निकलना पड़ता है, डायरेक्ट आप यहाँ से आप अच्छा से लिख सकते हो। काफ़ी मस्त फ़ॉन्ट है, यहाँ पे देख सकते हो। अब गाइस इसी तरह से आपको क्या करना है, स्क्रीन पे यहाँ पे साइड में खाली जगह पे क्लिक करके फिर से प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके न्यू टेक्स्ट लेके अपना यूजर नेम लेके और कोई सा भी फॉन्ट इसमें सेलेक्ट वगैरह कर सकते हो। तो ये सब हम नहीं जानेंगे, आप लोग को मैं समझा दिया कि कैसे एडिट करना है। अब गाइस यहाँ पे मैं इसको क्रॉप करना सीखेंगे, ठीक है। उसके लिए क्रॉप करने के लिए आपको क्या करना है, इसको एक बार सेव कर लेना अपनी गैलरी में। तो HD में सेव करने के लिए शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, डिफॉल्ट पर क्लिक करके अल्ट्रा पे क्लिक कर देना है। एंड सेव टू गैलरी में आप जैसे ही क्लिक करते हो आपकी गैलरी में सेव हो जाती है। तो यहाँ से गाइज आपको पिक्सल आपके सेव होने के बाद इसको बिल्कुल न्यू इंटरफेस में आपको क्या करना है, ओपन कर लेना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से ओपन करता हूँ।
और यहाँ से मैं कैंसिल कर देता हूँ न्यू टेक्स्ट, इसको सबसे पहले आपको डिलीट कर ही देना है, ठीक है। यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। अब वही जब अपने गैलरी में से उस इमेज को लेंगे जो हम अभी सेव किए हैं, तो उसको भी लेने के लिए उसी तरह से ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यूज इमेज फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और यहाँ से जो पिक्चर आपका है फोल्डर में सेलेक्ट करता हूँ और ये वाला है इसको लेंगे और गाइस यहीं पे आपको क्रॉप करना है, ठीक है। यहाँ से आपको सही करने से पहले आपको क्या करना है, जो यहाँ पे गोले जैसा ऑप्शन है राउंड जैसे, इस पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पे राउंड बन जाएगी। तो गाइज यहाँ पे इस बिंदु से को थोड़ा सा आगे खसका देना है और यहाँ पे जो नीचे वाला बिंदु है इसको भी आगे खसका के इस तरह से इस साइड से क्रॉप हो जाएगी। सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देख सकते हो क्रॉप हो गई। अगर ना भी क्रॉप हो तो बीच वाले या फिर यहाँ पे सबसे ये पे डबल बॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ से आप क्रॉप फिर से कर सकते हो, ठीक है। देख सकते हो अगर अच्छा से एडजस्ट ना हो तो ऐसे हो गई है, देख सकते हो। सो गाइज मैं यहाँ पे बता दूं कि जी फाइल का दूसरा पासवर्ड स्क्रीन पे शो कर रहा होगा, देख सकते हो पासवर्ड। तो गाइज इस तरह से पूरा फुल एडिट कर सकते हो। तो गाइज अभी तक के लिए इतना ही, चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।